आज हम लोग स्टार्ट करेंगे daily current affairs का वीडियो है 7 जुलाई 2023 का। यह वीडियो आप सभी के लिए काफी महत्वपूर्ण है। आप किसी भी एग्जाम्स की तैयारी करते हैं तो आपको इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन को डिस्कस किए गए हैं वह सभी क्वेश्चन परीक्षा के लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो आप किसी भी परीक्षा की तैयारी करते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आए तो कमेंट जरूर कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन है, उन्नत डेटा प्रबंधन के लिए केंद्रीकृत सूचना प्रबंधन प्रणाली किसने लॉन्च किया है? तो सही उत्तर इसका है आरबीआई। आरबीआई यानी भारतीय रिजर्व बैंक जो है वह उन्नत डेटा प्रबंधन के लिए केंद्रीकृत सूचना प्रबंधन प्रणाली को यह शुरू किया है और इसका मुख्य उद्देश्य है कि डेटा हैंडलिंग, विश्लेषण और शासन में क्रांति लाने के लिए CIMS यानी कि केंद्रीकृत सूचना प्रबंधन प्रणाली का शुरुआत किया गया है आरबीआई के द्वारा। इसका फुल फॉर्म है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। अगला क्वेश्चन है, भारत ने स्टार्टअप 20 की जो मशाल है वह किस देश को सौंप दिया है? तो सही उत्तर है ब्राजील को। भारत जो है वह स्टार्टअप 20 की जो मशाल है वह ब्राजील को सौंप दिया है, क्योंकि G20 का जो होस्ट नेशन होगा 2024 का वह है ब्राजील। ब्राजील है 2024 का होस्ट नेशन और 2025 का जो होस्ट नेशन है वह है दक्षिण अफ्रीका। यह है दक्षिण अफ्रीका। यानी अब जो स्टार्टअप 20 का जो शिखर सम्मेलन इसका है वह खत्म हो चुका है और जो लास्ट सम्मेलन ऑर्गेनाइज हुआ था स्टार्टअप 20 का यह हुआ था गुरुग्राम। गुरुग्राम में यह ऑर्गेनाइज हुआ था हरियाणा में। अगला है, ग्रीन हाइड्रोजन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया है? तो सही उत्तर है नई दिल्ली में। ग्रीन हाइड्रोजन पर एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जो हो रहा है इसका उद्घाटन किया गया है नई दिल्ली में। और यह जो सम्मेलन ऑर्गेनाइज हो रहा है यह केंद्रित है ग्रीन हाइड्रोजन पर, यह केंद्रित है और इसका उद्घाटन किए हैं केंद्रीय विद्युत और नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री हैं आर.के. सिंह। आर.के. सिंह के द्वारा इसे उद्घाटन किया गया है ग्रीन हाइड्रोजन सम्मेलन का। अगला है, भारत की G20 अध्यक्षता के भाग के रूप में अंतरिक्ष अर्थव्यवस्था के नेताओं की बैठक का जो चौथा संस्करण है वह कहां आयोजित किया गया है? तो सही उत्तर है इसका बेंगलोर में। भारत का जो G20 अध्यक्षता के तहत जो है अंतरिक्ष अर्थव्यवस्था के नेताओं का जो चौथा बैठक है वह आयोजन किया गया है बेंगलोर में और इसका उद्घाटन किए हैं जितेंद्र सिंह। जितेंद्र सिंह इसका उद्घाटन किए हैं। अगला है, भारत के बाहर पहला IIT परिसर किस देश में स्थापित किया जाना है? तो सही उत्तर इसका है तंजानिया में। तंजानिया में जंजीबार एक जगह है, में जंजीबार एक जगह है जहां की आईआईटी मद्रास जो है इसका एक्सटेंशन एक तरह का कहा जा सकता है, कैंपस जो है वह आईआईटी जंजीबार में इसका स्थापना किया जाएगा, यानी इसका नाम हो जाएगा आईआईटी मद्रास जंजीबार कैंपस। अभी भारत के जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, वह तंजानिया की यात्रा पर हैं, तो वहां वह आईआईटी मद्रास का जो एक्सटेंशन कैंपस होगा और यह इस तरह का भारत के बाहर या पहला इस तरह का परिसर बनाया जाएगा जंजीबार में, जो कि तंजानिया में स्थित है। अगला है 67वां travel agents association of India सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो सही उत्तर इसका है कोलंबो में। 67वां travel agents association of India यानी TAAI का सम्मेलन शुरू हुआ है कोलंबो में, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कोलंबो। अगला है किस शहर ने G20 अनुसंधान और नवाचार मंत्री स्तरीय बैठक की मेजबानी किया है? तो इसका सही उत्तर है मुंबई जो है वह G20 अनुसंधान और नवाचार मंत्री स्तरीय बैठक की मेजबानी किया है मुंबई में। अगला है मार्च 2023 तक भारत में किस राज्य में सबसे अधिक सूक्ष्म ऋण उधार है? तो इसका सही उत्तर है बिहार जो है वह तमिलनाडु को पीछे छोड़ते हुए मार्च 2023 तक भारत का सबसे अधिक सूक्ष्म ऋण उधार लेने वाला यह राज्य बन गया है। तो सही उत्तर इसका है बिहार। अगला है पहला सहकारी संचालित सैनिक स्कूल किस स्थान पर स्थापित किया जाएगा? तो सही उत्तर है मेहसाणा जो है गुजरात में, वहां सैनिक स्कूल को स्थापित किया जाएगा, जो कि पहला सहकारी संचालित होगा, यानी कोऑपरेटिव के थ्रू इसे चलाया जाएगा सैनिक स्कूल को। अभी जो सैनिक स्कूल होता था यह सेंट्रल गवर्नमेंट फंडेड अभी सैनिक स्कूल होता है, जो भी भारत के अलग अलग राज्यों में सैनिक स्कूल जो स्थित है वह सेंटर के द्वारा यह संचालित होता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मेहसाणा गुजरात में पहला सहकारी संचालित सैनिक स्कूल का स्थापना किया जाएगा। और यह जो सैनिक स्कूल होगा इसका नाम होगा श्री मोती भाई आर चौधरी सागर सैनिक स्कूल, और इसका आधारशिला रखे हैं अमित शाह के द्वारा, इसका आधारशिला रखा गया है। अगला क्वेश्चन है किस मंत्रालय ने राज्यों में अग्नि सेवाओं के विस्तार और आधुनिकीकरण के लिए योजना शुरू की है? तो सही उत्तर इसका है गृह मंत्रालय जो है वह राज्यों में अग्नि सेवाओं के विस्तार और आधुनिकीकरण के लिए एक योजना को शुरू किया है। तो सही उत्तर है गृह मंत्रालय। और वर्तमान में जो गृह मंत्री हैं भारत के वह है अमित शाह। अगला क्वेश्चन है किसे ICAR Indian Institute of Oil Palm Research के लिए अनुसंधान सलाहकार समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो सही उत्तर इसका है वी नीरजा प्रभाकर जो है इनको ICAR Indian Institute of Oil Palm Research के लिए अनुसंधान सलाहकार समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है वी नीरजा प्रभाकर को।
अगला है बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो सही उत्तर इसका है आधव अर्जुन को बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। तो सही उत्तर इसका है आधव अर्जुन। अगला है धर्म चक्र दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो सही उत्तर है 3 जुलाई को धर्म चक्र दिवस मनाया जाता है। और यह जो धर्म चक्र दिवस है यह गुरु पूर्णिमा के दिन यह मनाया जाता है। अगर हम बात करते हैं धर्म चक्र दिवस का, तो यह जो धर्म चक्र दिवस है यह बुद्ध को ज्ञान प्राप्त करने के बाद पहली शिक्षा की याद में इसे मनाया जाता है। और धर्म चक्र दिवस है वह आषाढ़ की पूर्णिमा के दिन इसे मनाया जाता है। और यह धर्म चक्र दिवस है यह वर्षा ऋतु का शुरुआत का यह प्रतीक है। तो मेनली गुरु पूर्णिमा पर धर्म चक्र दिवस को मनाया जाता है, जो कि इस साल पड़ा है 3 जुलाई को। 3 जुलाई को गुरु पूर्णिमा पड़ा था, इस दिन धर्म चक्र दिवस मनाया जाता है। अगला है चंद्रयान 3 जो कि हाल ही में इसरो के द्वारा लॉन्च किया जाएगा, उसको किस अंतरिक्ष रॉकेट से लॉन्च किया जाएगा? तो सही उत्तर है इसका GSLV Mark 3 rocket, जो कि इसरो का यह सबसे हेवी रॉकेट है। इसरो का यह अभी तक का सबसे हेवी रॉकेट है GSLV Mark 3 rocket. इसके द्वारा चंद्रयान 3 जो है इसको GSLV Mark 3 rocket से लॉन्च किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है कौन सा देश फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी करेगा? तो इसका सही उत्तर है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जो है वह संयुक्त रूप से दोनों देश फीफा महिला विश्व कप 2023 का मेजबानी करेगा। और यह 20 जुलाई, यह जो है टूर्नामेंट जो है यह 20 जुलाई से शुरू होगा फीफा महिला विश्व कप 2023। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। और वर्तमान में इसके विजेता जो है वह यूएसए है और सर्वाधिक 4 बार जो है यूएसए जो है वह सर्वाधिक 4 बार यह विश्व कप को जीता है। अगला है जापान और भारत के बीच समुद्री अभ्यास 2023 है जाइमेक्स, इसका 7वां संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया है? तो सही उत्तर है विशाखापत्तनम में जापान और भारत के बीच यह समुद्री अभ्यास है जिसका नाम है जाइमेक्स 2023। इसका 7वां संस्करण का आयोजन किया जा रहा है विशाखापत्तनम में। और इसके पहले 2022 में यह आयोजन किया गया था बंगाल की खाड़ी में। बंगाल की खाड़ी में 2022 में यह जो अभ्यास है इसका आयोजन किया गया था बंगाल की खाड़ी में। तो इसका सही उत्तर है इस बार विशाखापत्तनम में इसका आयोजन किया जाता है जाइमेक्स 2023 का। तो यह कुछ current affairs का क्वेश्चन है 7 जुलाई 2023 का। अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आया हो तो इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसे ज्यादा से ज्यादा आप शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।